Sura mere majjapamma datthana vermani sikkhapadam samadiyami. Buddham.
समण संघ। बहुत सारे हमारे साथी यहाँ ऐसे होंगे जिन्होंने समण नाम पहली बार सुना होगा, आज सुना होगा, या जब मास्टर जी गए होंगे उनसे बातचीत करने तो तब सुना होगा। तो समण शब्द ही नहीं सुना किसी ने, तो समण संघ क्या सुना। और जब समण संघ के बारे में जानकारी नहीं तो ये मान लेते हैं कि अपने बारे में जानकारी नहीं। 78 बैच के एक IPS Virendra Singh ji मिले एक सभा में। 78 में लगे, उत्तर प्रदेश में लगे। उन्होंने कहा कि आपको कहीं देखा है, मेरी दाढ़ी मूछ बड़ी हुई थी उस समय। फिर उन्होंने कहा कि आप वीडियो बनाते हैं तो देखा, बड़े खुश हुए, कह रहे मैं आपकी वीडियो बहुत देखता हूँ, आपसे मिलने की इच्छा थी, आप ऐसे सड़क पे मिल जाएंगे इसकी उम्मीद नहीं थी। फिर उन्होंने कहा कि मुझे बड़ा ताजुब है कि मुझे भी समण के बारे में पता नहीं, मैंने इतनी किताबें पढ़ी, इतना एडमिनिस्ट्रेशन किया, बड़ी बड़ी पोस्टों पर रहा, एडिशनल DG भी रहा, पर समण के बारे में नहीं। पर जैनों के कार्यक्रम में गया था तो वहाँ समण के बारे में बात हो रही थी, क्योंकि जैन लोग, महावीर जैन भी समण थे, जैन लोग भी समण हैं, पुराने लोग हैं, बुद्ध के समय के हैं, उससे पहले सारे समण। तो कहते हैं कि इतनी बड़ी जो संस्कृति है, संस्कृति है, कल्चर है, उसके बारे में एक शब्द नहीं पढ़ाया जाता, एक किताब में शब्द भी नहीं है। आप बचपन से लेके और बुढ़ापे तक मर जाओगे सारी किताब पढ़ के, आपको समण शब्द नहीं मिलेगा, समण शब्द ही नहीं मिलेगा आपको। पाली में मिलता है, डॉक्टर Ambedkar की जो किताब है 16वां वॉल्यूम है, उसमें मिलता है। जैनों का जो साहित्य है उसमें मिलता है, भरा पड़ा है। और बौद्धों का जो साहित्य है उसमें मिलता है। और जो बौद्धों के और जैनों के साहित्य से पहले के साहित्य हैं, इंडिका, मेगस्थनीज की, विदेशी लेखक की, उसमें भरा पड़ा है। और उससे पहले पत्थरों में, और उससे पहले कथा और कहानियों में। तो इतना बड़ा अगर विशाल संस्कृति है, कितनी विशाल है, यहाँ कोई ब्राह्मण तो नहीं बैठा, कोई ब्राह्मण बैठा हो तो हाथ खड़ा कर दे।
तो सारे के सारे यहाँ जितने बैठे हैं समण बैठे हैं, कोई बमण नहीं है। तो कितनी विशाल संस्कृति और कितनी विशाल सभ्यता है। अब जितने लोग यहाँ बैठे हुए हैं उनका कोई माँ बाप तो होगा, और उनका भी कोई माँ बाप होगा, और उनका भी कोई माँ बाप होगा। तो पुराने समय से चले आ रहे हैं। तो अगर आज बमण नहीं है, आज समण है, तो पहले से समण है ना। ऐसा तो नहीं हो सकता कि हम समण ना हो तो आज समण बने हों। पर पुराने उस साहित्य में जो समण लिखा हुआ था उससे लेके आज तक समण शब्द चला कहाँ गया, ये बात नहीं सोच में आती, समझ में नहीं आती। लिखाई चली गई, पढ़ाई चली गई, समण शब्द का इतिहास बदल दिया, चला गया। जिसके इतिहास को बदलना हो, जिसकी जानकारी को बदलना हो, तीन तरीके हैं। पहला, उसमें शामिल हो जाओ। दूसरा, उसको विकृत कर दो, बदल दो, और तीसरा, उसको जड़ से खत्म कर दो। इस समण शब्द के साथ में ये हुआ कि इसको बदल दिया, क्योंकि इतनी बड़ी विशाल संस्कृति को, पाली में तो संखति बोलते हैं, इतनी विशाल संखति को, पुराना शब्द है संखति को खत्म नहीं किया जा सकता। अगर इस विशाल संस्कृति को खत्म करना हो तो एक तरीका है कि जितने भी लोग हैं जो वमण नहीं हैं, जो ब्राह्मण नहीं हैं, उन सबको एक कोठरी में, पूरी दुनिया के सारे ऐसे लोगों को एक कोठरी में इकट्ठा करो और परमाणु बम लगा दो और सबको मार दो। सारे समण खत्म हो जाएंगे तो संस्कृति खत्म होगी, पर अगर एक भी समण जिंदा है तो समण संस्कृति खत्म नहीं हो सकती। तो खत्म तो नहीं हुई, पर नाम बदल दिया। क्या नाम बदला? सिरमण। सम का श्रम किया है, समण और सिरमण, ऋ तो वही है दोनों में, और मैं भी वही है, बस सम का श्रम कर दिया। यानी सम और श्रम एक ही शब्द हैं। एक पुरानी भाषा में जो हम बोलते थे और एक वो भाषा जो हमारी नहीं है। हमारी भाषा में आधा रे और श्रेय शब्द नहीं है, श्रेय शब्द नहीं है, ना शलजम वाला है ना षटकोण वाला है, और आधा रे कोई सा भी नहीं है। जो नीचे जितने आधे लगते हैं वो भी आधे रहे, और जो ऊपर आधे रे लगते हैं शब्दों में वो भी कोई आधा रे हमारी भाषा में नहीं है। शब्दों को बदलने के लिए ये शब्द कुछ इस्तेमाल किए गए।
तो सम से श्रम कर दिया, कोई बात नहीं थी। अगर सम से श्रम कर दिया, भाषा का अंतर हो जाता, समण हो जाता और श्रमण हो जाता। पर बात यही नहीं रुकी, अर्थ भी बदल दिया। वो जो अर्थ बदला है उसने बेड़ा गर्क किया हमारा। हमारी तो पढ़ाई लिखाई चली गई, खत्म हो गई, पर समझ का क्या करें? क्योंकि समण अगर शब्द बोलते हैं तो भारत के 120 करोड़ लोग समण हैं। ये जो अभी आप यहाँ बोल रहे थे ना, SC, ST, OBC, criminal tribes, जनजाति, ये जितने प्रकार के लोग हैं जो वमण नहीं हैं वो सारे समण हैं। ये SC, ST, OBC, dalit, बहुजन, अर्जक, शोषित, बैकवर्ड, पिछड़े, ये अब के शब्द हैं 1932 के बाद के। और कुछ शब्द तो बड़े नए हैं अभी, बहुजन, मूल निवासी, अर्जक, ये तो बिल्कुल अभी के हैं। आपसे कोई पूछे आप क्या हो तो क्या बताओगे? अभी की बात कहोगे तो कहोगे ओबीसी है। अरे भाई ओबीसी भूल जाओ, ओबीसी तो 1932 के बाद का है, बाबा साहब Ambedkar ने ओबीसी शब्द दिया है, उसे भूल जाओ। क्या कहोगे एससी, भाई उसे भी भूल जाओ। शेड्यूल cast है, कास्टों का शेड्यूल है, कास्टों की सूची है। शेड्यूल ट्राइब यानी वो ट्राइब जो जंगलों में रहते हैं, जनजाति। ओबीसी यानी अदर बैकवर्ड, तो अभी का शब्द है। कोई कहे dalit, बिल्कुल नया शब्द है, पुराने शब्दों में कहीं मिलता नहीं, इसका अर्थ भी नहीं मिलता dalit का। शोषित कहोगे तो सभी लोग शोषित हैं, पूरी दुनिया में सब शोषित हैं। कोई अफसर से शोषित है, कोई बीवी से शोषित है, कोई परिवार शोषित है, किसी का पैसा खत्म हो गया शोषित है, किसी की ज़मीन चली गई शोषित है। शोषित तो बहुत हैं, बच्चे शोषित, सब शोषित हैं। अर्जक का मतलब है जो अर्जित करता है, जो कमाता है, जो अर्जन करता है। तो अर्जन भी कोई करते हैं, कोई गाली अर्जित करता है, कोई ताली अर्जित करता है, अर्जित तो सभी करते हैं। ऐसा नहीं कह सकते कि किसी को गाली मिल रही तो उसने कुछ अर्जन नहीं किया। बदनामी भी अर्जन है, और अगर नाम होता है अच्छा वो भी अर्जन है। तो बहुजन अगर कहोगे तो बहुजन का मतलब है कि आज अगर यहाँ 400 लोग बैठे हैं और बाहर 100 लोग बैठे हैं तो ये बहुजन हो गए, और इनमें से 300 लोग उठ के उधर चले गए तो वो बहुजन हो गए, ये अल्पजन हो गए। इसलिए बहुजन संख्यावाचक शब्द है, यानी जहाँ ज़्यादा लोग हैं वो बहुजन हैं पूरी दुनिया में। पर हम क्या हैं? किसी से पूछोगे कि आप क्या हैं, हम क्या हैं, तो क्या बताएगा? जाति बताएगा, गोत्र बताएगा, यही बताएगा। बहुत ज़्यादा बताएगा तो ये कहेगा कि क्षेत्र के बारे में बताएगा कि मैं हरियाणवी हूँ, मैं बंगाली हूँ, मैं केरला हूँ, केरली हूँ, ये बताएगा, या किसी गांव का बताएगा, और क्या बताएगा। पर अगर आप बमणों से पूछोगे कि तुम कौन हो, तो वो कहेंगे हम तो वमण हैं। वमण के बहुत सारे नाम हैं, बम्मण है, बम्मण है, बामण है, ब्राह्मण है, ब्रा है, द्विज है, बहुत सारे नाम हैं। और ये सारे नाम हमने दिए, हमने दिए ये सारे नाम। तो वो अगर वमण हैं सारे के सारे लोग, कहाँ से लेके, अफगानिस्तान से लेके और केरल तक, और बर्मा से लेके और इधर ईरान तक, अगर वो सारे लोग वमण हैं तो हम सारे लोग क्या हैं? वमणों में cast नहीं होती, वमणों में जाति नहीं मिलेगी आपको। आप अगर किसी से पूछोगे कि वमण बता तेरी जाति क्या है, तो कहेगा हमारी जाति नहीं है। पर समणों में आपको हर व्यक्ति की जाति मिलेगी। अगर समण होगा तो जाति होगी। ऐसा क्यों है? क्या कारण है इसका कि समणों के पास जातियां होती हैं पर वमणों के पास जाति नहीं मिलती, होती नहीं जाति। उसका कारण है, इसकी आवाज खराब हुई क्या? इसका कारण है, कारण यह है कि पुराने समय में, अगर ये खराब हो गया तो मैं वैसे ही बोल दूंगा, आ रही आवाज। पुराने समय में पुरानी भाषा में जो जात और जाति शब्द है, वो शब्द का मतलब है उत्पन्न करना, उत्पत्ति, यानी पैदा करना। जात और जाति का मतलब है पैदा करना, उत्पन्न करना, पुराने शब्दों से मिलता है। तो जो व्यक्ति कुछ उत्पन्न नहीं करता, पैदा नहीं करता, उसकी जाति नहीं है, यानी कि वो कोई जात नहीं करता, वो कोई जाति नहीं करता। तो भारत के सारे लोग जाति करते थे, जात करते थे। कोई किसानी करता था तो अन्न उत्पन्न करता था, तो अन्न जात करता था, अन्न जाति करता था। कोई रथ बनाता था तो रथ जाति करता था, रथ उत्पन्न करता था। इसको बंद कर दो, नहीं शोर ज़्यादा आ रहा है, आवाज़ आ रही है अब ठीक है, हाँ। तो कोई व्यक्ति अगर धनुष बनाता था, तीर कमान बनाता था, तो वो धनुष और तीर कमान उत्पन्न करता था, यानी धनुष और तीर कमान जात करता था, जाति करता था। कोई कपड़े की जाति करता था, कोई व्यक्ति सूत की जाति करता था, कोई टाट की जाति करता था, कोई धातु की तलवारें बना के जाति करता था। यानी जो पैदा कर रहे हैं उसको जात और जाति बोला करते थे, उत्पन्न करना। इसलिए भारत के जितने भी लोग हैं वो सारे काम किया करते थे, तो उनकी सबकी जो काम करते थे वही उनकी उत्पन्नता, जात जात, और आज के समय उनका वर्गीकरण हुआ, जाति हुई। पर अगर कोई बाहर से आए, इस देश का ना हो, और वो खाना बदोश आए, उसके पास कुछ ना हो, वो हमारी भाषा भी ना जानता हो, वो कुछ ना समझता हो, कोई काम ना आता हो, उसकी ना कोई जमीन हो ना जायदाद हो, तो क्या काम करेगा? या तो छीनेगा और या मांगेगा। खाना तो उसे भी चाहिए, तो छीन सकता नहीं क्योंकि हमारी संख्या बहुत ज़्यादा थी, वो बहुत थोड़े से, तो मांगा उन्होंने। इसलिए समणों में आज तक कोई भी मांगने वाला नहीं मिलता, याचक नहीं है समणों में। समणों की किसी भी कहानी में एक भी याचक, एक भी भिखारी, एक भी भिखमंगा, एक भी बैगर नहीं है। पूरे इतिहास में कोई कहानी नहीं है कि एक दरिद्र समण किसी के दरवाजे पर याचना करता है। और सारी कहानियां हैं कि एक दरिद्र बमण, एक दरिद्र ब्राह्मण, एक गरीब ब्राह्मण, एक गरीब ब्राह्मण याचना करता है, याचक करता है, मांगता है। कहाँ? हमारे दरवाजे पर, समणों के दरवाजे पर। आज भी गर्व से कहता है कि हम तो याचक हैं, मांगने वाले हैं। ये बाहर से आए हुए जो लोग हैं उनको हमने समण नहीं कहा, उनको वमण कहा। हमने नाम दिया उनको वमण। क्यों? क्योंकि वो लोग हमारे रूप रंग के वम थे। वम माने उल्टी, उलट। वमती आती ना, कहते वम आ रही है, उल्टी आ रही है। हमारे रूप रंग के उलट, हम पक्के रंग के सवर्ण, जिसको सवर्ण बोलते हैं, सवर्ण माने होता है रंग सहित, सवर्ण, सवर्ण मतलब रंग वाला, और वो लोग थे अवर्ण, बिना रंग के, विपरीत। उनकी भाषा विपरीत, उनका रहन सहन विपरीत, बम, उनकी क्रियाकलाप बम, उनकी संस्कृति जीरो, उनके पास कोई संस्कृति नहीं, वो सिर्फ खाना बदोश लोग थे। उनकी हर चीज हमारी चीजों से उलट थी, वम थी, इसलिए हमने उनको वम कहा। वम हैं ये लोग, वमन हैं।
और हमने कितने प्रकार के लोगों को वमन कहा। जो लोग समुद्र के रास्ते आए, केरल में घुसे, उनको वमन कहा। जो लोग तमिलनाडु में घुसे उनको वमन कहा। जो लोग उड़ीसा में घुसे उनको वमन कहा। जो इधर मंगोल के रास्ते मंगोलियन आए उनको मंगोलियन वमन कहा। जो सीरिया से आए उनको सीरियन वमन कहा। जो मध्य एशिया से आए मध्य एशिया के वमन कहा। सबको हमने वम कहा, वमन कहा। इसीलिए अलग अलग प्रकार के वमन भी सारे वमन हैं, इनमें भेद है। ये अलग अलग कंट्रियों से आए, इसलिए कोई सीरियन बोलता है, कोई मंगोलियन बोलता है, कोई बाहर से यूरेशियन बोलता है, पर सब वमन है क्योंकि नाम हमने दिया। तो हमारी जो पहचान है, पुरानी पहचान, वो समण की है। पर अगर ये पहचान बनी रहती और हमको ये याद रहता कि हम सारे के सारे समण हैं, तो राज ही नहीं जाता हमारे हाथ से, कोई समस्या ही नहीं आती हमें, हम कभी गरीब ही नहीं होते, हम कभी कमज़ोर ही नहीं होते, हमारी शिक्षा ही नहीं जाती, क्योंकि इकट्ठे हुए लोगों का कुछ नहीं जाता, उनका सब उनके पास रहता है। इसलिए समण से श्रमण शब्द बदला। और क्या बदला? श्रम माने झूठा अर्थ बताया कि श्रम माने होता है काम, श्रमण माने होता है काम करने वाले लोग। और हमको कह दिया गर्व करो कि हम मेहनती, मेहनत कश लोग हैं, श्रमण लोग हैं, श्रम करने वाले हैं। पूरे पाली साहित्य में बाबा साहब Ambedkar ने लिखा है 16वां वॉल्यूम, और खंगाल लो पूरा, श्रम का मतलब है ही नहीं कहीं। मेहनत करने वाले को उर्दू में शब्द मेहनत है और पुराना शब्द कहते हैं कमकार, काश्तकार, कसकार, कसक, ये मेहनत करने वाले के नाम है। कर्म करने वाला, कर्मशील, ये नाम है, श्रमण नहीं है। तो श्रमण शब्द बदल दिया और उसका अर्थ बदल के हमको कह दिया कि आप और आपका खानदान और आपकी आने वाली सारी जनरेशन और आपके सारे बच्चे, ये सब के सब श्रमण संस्कृति के हैं, ये श्रमण लोग हैं और ये सिर्फ मेहनत करेंगे। हम मेहनत करने वाले लोग तो शुरू से रहे हैं, हमने मांग के नहीं खाया, पर हम राजा शुरू से रहे हैं। मेहनत में राजा आती है। सम्राट ashok जैसा समण, चंद्रगुप्त मौर्य जैसा समण, बुद्ध जैसा समण, पेरियार जैसा समण, डॉक्टर Ambedkar जैसा समण, रविदास जी जैसा समण, ये जितने भी हमारे संत हैं समण। और हमारी सभ्यता बहुत बड़ी सभ्यता है, बहुत बड़ी सभ्यता है। तो वो सभ्यता टूट गई, टुकड़ों में हो गई, और हम जो काम करते थे उसको जातियों का नाम दे दिया। जातियों का नाम तो हमारा ही है, पर वो जो भेद ऊंच नीच का किया और हमको जातियों के एक घेरे में बांधने का काम करवाया गया। कैसे? अगर चमड़े का काम करता है तो चमड़े के काम करने वाला लकड़ी के काम करने वाले समण से शादी ना करे, उसका इंतजाम किया। तो शादी का काम बमणों ने संभाल लिया और हमारे लोगों को एक घेरे में बंद करना शुरू किया। ये था नहीं पहले। हमारा आपस में सब मिलना जुलना, क्योंकि अब सब समण थे, हम घेरे में नहीं बनते थे। तो काम की जाति से उन्होंने सामाजिक पहचान बनानी शुरू की और हमें जबरदस्ती जबरदस्ती सामाजिक पहचान में डालना शुरू किया। वहाँ से हम छोटे छोटे टुकड़ों में, घेरों में आ गए और हमारी जो विशाल पहचान थी समण की, वो ख़त्म हो गई। आज भी हमारे लोग इस गुरूर में जीते हैं कि तेरी जाति बड़ी और तेरी जाति छोटी, तू ओबीसी और तू एसटी और तू एससी और तू वीजीएनटी और तू क्रिमिनल ट्राइब्स और तू वैसा ट्राइब्स और तू गांव का और तू शहर का। फक्र रखते हैं इस बात का, फक्र। और उनसे पूछो कि अपने पूर्वजों का जरा बताना कि कब से ओबीसी थे, कब से जाति लिए घूम रहे हो, कहाँ से ये आई, ये जाति छोटी बड़ी कैसे हुई, किसने बनाई, किसने ये भेद बनाए, किसने कहा कि तुम्हारी जाति छोटी है बड़ी है, किसने नियम बनाए। तो ठन ठन गोपाल, किसी के पास ना किताब मिलेगी, ना अक्षर मिलेगा, ना ज्ञान मिलेगा। सब इस बात से खुश होते हैं कि मैं जिस जाति में हूँ, मेरे ऊपर कितने लोग बैठे हुए हैं इसकी चिंता नहीं, पर मेरे नीचे जो लोग हैं मैं उन पर राज कर रहा हूँ। सीढ़ियों जैसा सिस्टम डेवलप किया गया, दिमाग में डाला गया कि तू ऊपर की गुलामी, ऊपर वाले तेरे को गुलाम बना के रखते हैं उसकी चिंता छोड़, तू नीचे वाले तुमको तू गुलाम बना के रखे, इसका मजा ले। तो हर आदमी ऊपर से जूते खाता है और नीचे वाले को जूते मार के खुश होता है, पर ऊपर से जूते खाता है उसकी बेइज्जती महसूस नहीं करता, उसकी बेइज्जती, उसकी गंदगी, उसकी बदबू उसको दिमाग में नहीं आती। अरे तू किसका गुलाम है ये सोच, और तू गुलाम बनाना बंद कर, ये सारे समण हैं। पर वो कहता है कि नहीं, मुझे तो नीचे जूता मारने में मजा आता है, इसलिए मुझे कौन जूते मार रहे हैं उसे छोड़ो, उसे छोड़ो। हमारे समणों में ये दिक्कत है, इस दिक्कत की वजह से हम परेशानी में हैं। पर परेशानी बड़ी भयंकर है। परेशानी इसलिए बहुत भयंकर है क्योंकि हम जिस उद्देश्य से लगातार काम कर रहे हैं वो परेशानी बहुत बड़ी है। परेशानी इसलिए है क्योंकि दुनिया में लगभग 4-5 अरब लोग अगले 10, 15, 20 साल में मारे जाएंगे, बहुत ज़्यादा 30 साल में 4-5 अरब लोग मारे जाएंगे। और ये तय है कि 4-5 अरब लोग मारे जाएंगे, इसका प्लान है। पर ऐसे नहीं मारे जाएंगे कि कह के मारा जाएगा कि तुमको मारा जा रहा है, तुमको ख़त्म किया जा रहा है, ऐसे नहीं मारे, क्योंकि ऐसे अगर मारे जाएंगे तो मारने वालों को ये 4-5 अरब लोग मार देंगे मिलके पूरी दुनिया में। अब दुनिया में मनुष्यों की आवश्यकता नहीं है, जिन लोगों के पास पूरी दुनिया में सारे संसाधन हैं, सारे पैसे हैं, सारी पावर है, जो राज कर रहे हैं सारी दुनिया में, उनको अब मनुष्यों की आवश्यकता नहीं है। कारें ऑटोमेटिक आ गई हैं, अपने आप चलेंगी। ऐसी मशीनें आ गई हैं जो घर बनाती हैं, ऐसी मशीनें आ गई हैं जो खेतों में सारा काम करती हैं, ऐसे ड्रोन आ गए हैं जो आपका खाना कहीं से कहीं पहुंचा सकते हैं। अब कारें मरम्मत करने का काम खत्म है, स्कूटर मरम्मत करने का काम खत्म है, अब रिप्लेसमेंट होती है। मोबाइल रिपेयर नहीं होते, बदले जाते हैं। फैक्ट्रियों में रोबोट कपड़े बना रहे हैं। यहाँ तक कि जानवरों पे भी आफत है। जो जानवर खच्चर का काम करते थे और खच्चर का सामान ऊपर पहाड़ों पे होते थे, उनके रोबोट आ रहे हैं, वो रोबोट सामान पहुंचाएंगे। जानवरों की आवश्यकता खत्म है। हर तरह के जानवर की भूमिका बन रही है। फैक्ट्रियों में अब दूध बन रहा है और खाना बन रहा है। हर चीज, कंप्यूटर इतने ज़्यादा आगे हैं कि ऑफिसों की जरूरत नहीं है, इसलिए वैकेंसियां खत्म हैं। तो जितना भी काम है उसके लिए मशीनें बहुत तेज़ी से आ रही हैं पूरी दुनिया में, तो मनुष्य की आवश्यकता खत्म है। तो जब मनुष्य की आवश्यकता खत्म है तो उसको काम ही नहीं मिलेगा, और जब उसको काम नहीं मिलेगा तो उसको पैसा नहीं मिलेगा, और जब उसको पैसा नहीं मिलेगा तो वो खाएगा क्या और क्या बच्चों को खिलाएगा। एजुकेशन फ्री वाली खत्म, बहुत महंगी एजुकेशन है, और एजुकेशन करने के बाद भी एजुकेशन करने वालों को काम उनकी जात के आधार पे उनके लोग देंगे। जिनकी फैक्ट्रियां नहीं, जिनकी इंडस्ट्रियां नहीं, उनको नौकरी भी नहीं मिलेगी, वो करते रहे सिफारिश। खेती किसानी जिनके पास ज़मीन है उनकी रहेगी, पर बहुत महंगी हो जाएगी। खाद और इसके उपकरण बहुत महंगे हो जाएंगे, पेस्टिसाइड बहुत महंगे हो जाएंगे, छोटे दुकानदार ख़त्म हो जाएंगे, क्योंकि बड़ी बड़ी कंपनियां टेक ओवर कर रही हैं और वो घर पे सामान पहुंचा रही हैं, इसलिए छोटे दुकानदार सारे सारे ख़त्म हो जाएंगे। तो क्या करेंगे जब बच्चे बीमार पड़ेंगे, खाना नहीं मिलेगा, तो बच्चों को हॉस्पिटल लेके जाएंगे तो वो कहेगा 4 लाख रुपए जमा कराओ। सरकारी हॉस्पिटल तो बंद होते जा रहे हैं और रुपया तो है नहीं रोटी खाने के लिए, तो बच्चे को क्या बचाएंगे। पढ़ाई बहुत महंगी हो गई है, बच्चे को पढ़ाओगे घर बेच के तो रहोगे कहाँ, और बच्चा पढ़ लेगा तो नौकरी नहीं मिलेगी, तो पैसा वापस आएगा कैसे।
ये प्लान है। और ऊपर से जो बीमारियां आती हैं कोविड जैसी, भारत के अंदर 60-70 लाख आदमी गायब हो गया। उन मरने वालों में समण सबसे ज़्यादा हैं, समण, क्योंकि उनके पास जानकारी नहीं, उनके पास संसाधन नहीं। जो पैसे वाले जानकार लोग थे वो बच गए। हरियाणा के अंदर ऐसे ऐसे पैसे वाले और बड़े बड़े लोग बच गए जिनके बचने की उम्मीद नहीं थी, जिनके अस्पताल से खबर आ रही थी कि आज मरे और कल मरे, और वो बच गए। और हमारे जो लोग थे जो बिल्कुल ठीक ठाक थे और स्वस्थ थे, उन्हें पता नहीं चला कि वो कब मर गए। घर में 3-3 मर गए, 4-4 मर गए। कोई मुआवजा नहीं, कोई पैसा नहीं, कोई केयर नहीं, कोई पूछने वाला नहीं। इसलिए कि प्लान बड़ा है। हम जो यहाँ इकट्ठे हो रहे हैं नौकरी के लिए नहीं हो रहे, हमारी कोई डिमांड नहीं है। हम यहाँ जो इकट्ठे हो रहे हैं वो किसी नेतागिरी के लिए नहीं इकट्ठे हो रहे। हम यहाँ तेजी से इकट्ठे हो रहे हैं अपने अस्तित्व को, अपने बच्चों को और अपने आप को बचाने के लिए। हमारा संघर्ष अपने आप को जीवित रखने का है। हमारा संघर्ष इस समय कोई पॉलिटिकल पावर या कोई पैसा या कोई नौकरी या पद या पोस्ट के लिए नहीं है। अगर हम जीवित रहे और इकट्ठे रहे तो ये सब चीज़ें अपने आप खिंची चली आएंगी, और अगर हम बिखरे रहे और अलग अलग रहे तो जैसे ये सब चीज़ जा चुकी हैं वैसे ही सब चला जाएगा और एक भी बच्चा नहीं बचेगा। हमारी आंखों के सामने बच्चे खत्म होंगे, कुछ डिप्रेशन में आ जाएंगे, कुछ बीमारियों से ग्रस्त हो जाएंगे, दो चार कोई होगा कोई कामयाब तो उसको विदेश भागना पड़ेगा, या देश में कुछ नहीं मिलेगा। ये हमारी समस्या है और इस समस्या के शिकार सबसे ज़्यादा समण होंगे, क्योंकि उनके पास ना ज़मीन है, ना जायदाद है, ना एजुकेशन हाई है, ना पॉलिटिकल पावर है, ना बहुत ज़्यादा उनको जानकारी है, ना उनके देश विदेश में संबंध हैं जो उनको कोई बचा ले। उनको सबसे ज़्यादा दिक्कत आएगी और वो बिखरे हुए हैं, इसलिए जल्दी मारे जाएंगे। इसलिए हमको इकट्ठा होना है ताकि हम बचे रहें, बाकी चीज़ें बाद में हैं। और जो लोग अपने बचने के लिए इकट्ठे हो रहे हैं उसमें हमारी हिस्सेदारी नहीं है। आप अखबार उठा के देख लेना कि जो लोग अपने बचने के लिए गुट बना रहे हैं, इकट्ठे हो रहे हैं, उसमें हमारी पूछ नहीं है कहीं भी। हम बेकार की चीज़ हैं, हमारे नेता उनके लिए बेकार की चीज़ है, हमारे अस्तित्व नहीं है कहीं, हमें कोई नहीं पूछ रहा है, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा बटे हुए लोग हैं। पूछा उसको जाता है जो इकट्ठा होता है, बिखरे हुए को कौन पूछेगा। जंगल में मधुमक्खियों का झुंड होगा तो मधुमक्खी की हर एक की इज्जत होती है, पर अकेली मधुमक्खी घूमती रहे कहीं यूं ही मसल देते हैं उसे, कोई फायदा नहीं। तो ये समस्या हमारे सामने है और बड़ी समस्या है। इस समस्या का समाधान करने के लिए हमारे बहुत सारे संगठन बने।
सामाजिक संगठन bamcef जैसे सैकड़ों हजारों, राजनीतिक संगठन पार्टियां, बहुत सारी पार्टियां हजारों पूरे देश में, लड़कों के दलबल हजारों, सरकारी कर्मचारियों के संगठन हजारों, आर्थिक सोसाइटियों के संगठन हजारों। इस तरह के जो भवन हैं, Ambedkar भवन, कबीर भवन, सैनी भवन, गार्ड भवन, कबीर भवन, सतनामी भवन, गुरुद्वारा, Ambedkar भवन, बुद्ध विहार, लाखों, पर सब अलग अलग हैं, सब अलग अलग हैं, मिलके बैठने की बात नहीं करते। 29 लाख टुकड़े हैं हमारे, 29 लाख गली गली में टुकड़े हैं, गली गली में नेता है। हर आदमी अपने नीचे, अपने अंडर हमको बुलाना चाहता है कि आ जाओ। हम गए भी, 70 साल से हमने सभी नेताओं को पानी दिया है, सभी को पैसा दिया हमने, सभी नेताओं की बात मानी हमने, चाहे वो राजनीतिक है, चाहे धार्मिक है, चाहे धर्म का है, चाहे संत का है, चाहे मतों का है, चाहे लड़कों का है, सबके पास गए। पर जब सबके पास गए और सबको पैसा दिया, सबको चंदा दिया, तो अधिकार बचने चाहिए और बढ़ने चाहिए थे, पर अधिकार ना बचे और ना बढ़े। पर स्थिति ये आ गई कि संविधान खतरे में लटक गया, जिस किताब में अधिकार थे वो भी जा रहा है। तो भाई तुम 29 लाख संगठन कर क्या रहे हो फिर? क्यों ना तुम पे जूता फेर दिया जाए, क्यों ना तुम्हारा पैसा बंद कर दिया जाए? तुम ये हराम का खा खा के जो मोटे हो गए और हमारे सारे अधिकार चले गए, जवाब कौन देगा? 29 के लाख 29 संगठन, अगर आप ध्यान दोगे तो 100 में से एक नेता ऐसा होगा जो अपना रोजी रोटी भी कमाता होगा, बाकी 99 के 99 नेता चंदे पे पलते हैं, शादियां कर रखी हैं और बच्चों को पालते हैं। हम उनका खर्चा उठा रहे हैं, पर हमारा अधिकार बचेगा तो खर्चा आएगा ना। अब तो नौकरियां चली गई, सारे अधिकार चले गए, अब खर्चा कहाँ से आएगा? वो अभी भी हमारी खाल खींचने में लगे पड़े हैं कि और पैसा दो, पैसा दो, पैसा दो। अभी संविधान के नाम पे पैसा मांगते हैं कि संविधान खतरे में है तो पैसा दो। अभी तुम संविधान को कैसे बचाओगे? संविधान में साफ लिखा हुआ है 51% इकट्ठे होके आ जाओ, या तो पार्लियामेंट पे आ जाओ या सड़क पे आ जाओ, दोनों में से कहीं आ जाओ। 51% इकट्ठे होकर आ जाओगे, बताओ क्या करना है, मैं तुम्हारे लिए करूंगा, ऐसा संविधान में लिखा है। तो जिनके पास 51% पार्लियामेंट में है वो अपने नियम बनाएंगे, उनको बनाने चाहिए, बहुमत नियम बनाता है। पर जो नियम पसंद नहीं आते आवाम को, जनता को, उनके खिलाफ वो सड़कों पर जब इकट्ठी हो जाती है तो वो नियम बदल जाते हैं। किसानों के 3 नियम किसानों को पसंद नहीं आए, उनका बहुमत पार्लियामेंट में नहीं था पर सड़क पर था, वो इकट्ठे हो गए संघ के रूप में, 38 संगठन थे, इकट्ठे हुए एक साथ, उनके अधिकार बदल गए, वो जीत गए, संविधान ने उनकी बात मान ली। 2 अप्रैल 18 को एक एट्रोसिटीज एक्ट का उन्होंने नियम बदल दिया, तो संविधान में उनका बहुमत नहीं था वहां पर पार्लियामेंट में, उनके नेता उनके साथ नहीं थे, उनके अफसर उनके साथ नहीं थे, कोई दिक्कत नहीं, सब सड़कों पे आए, वो नियम बच गया।
तो लोग इकट्ठे होते हैं तो संविधान वहां से चलता है। संविधान कहता है मुझे अगर मुझसे कुछ चाहिए, अगर मुझे अपने फेवर में करना चाहते हो, मैं तुम्हारे हक की बात करूं, तो 51% लोगों को इकट्ठा करके लाओ। और ये जितने नेता हैं क्या कहते हैं, बहुजन, dalit, शोषित, OBC, SC, ST, पिछड़े, अगड़े, 85%, कोई कहता 90%, कोई कहता 95%, कोई कहता 97%। हैं कहाँ? 29 लाख तुम्हारे टुकड़े हुए पड़े हैं। अगर तुम 85, 90, 93, 97, 95 होते तो तुम्हारे अधिकार जाते या आते? पर इन संगठनों को पूछने वाला कोई है नहीं और पूछ भी नहीं सकता। क्यों नहीं पूछ सकता? भाई आपसे पूछ के थोड़ी बनाया संगठन। किसी आदमी ने कोई संगठन बनाया है तो उसने अपने लिए बनाया है, अपने आप बनाया है, अपने आप से पूछ के बनाया है। कोई समाज से पूछा? अगर मान लो समाज से पूछा होता और कोई आदमी ये कहता कि मैं एक राजनीतिक पार्टी बनाना चाहता हूं, तो समाज कहता भाई क्या करेगा राजनीतिक पार्टी का? कह रहा मैं पार्लियामेंट में जाऊंगा, लोगों का भला करूंगा, तो कह रहा ठीक है बना ले। तो वो समाज से पूछ के राजनीतिक पार्टी बनाता। फिर दूसरा आदमी आता, वो कहता जी मैं एक राजनीतिक पार्टी बनाना चाहता हूँ, समाज से पूछता, तो समाज उससे पूछता है भाई पहली राजनीतिक पार्टी चल रही है उसमें क्या दिक्कत आई जो तू दूसरी बना रहा है? तो पहली वाली से पूछता कि भाई पहली वाली में क्या दिक्कत है, दोनों को बैठाता और दोनों से कहता है कि पार्टी एक ही रहेगी, तुम दोनों ये देखो कि गड़बड़ कहाँ है। और जो ना मानता उसके कान पर दो लगाता समाज, उसको भगा देता, कहता पार्टी तो एक ही रहेगी, तुम दोनों में से जो गंदा है वो निकलो यहाँ से, जो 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 तुम दोनों में से खराब है वो जाओ। वो तीसरा भी कहता मैं पार्टी बनाऊंगा, तो उससे भी यही कहते हैं भाई पार्टी तो एक ही रहेगी, तुम तय कर लो कि तुम में अच्छा कौन है गंदा कौन है, हमको इससे लेना देना नहीं है कि तुम में अच्छा कौन है गंदा कौन है, पर पार्टी एक रहेगी। तो समाज कभी भी दूसरी पार्टी नहीं बनाता, समाज कभी भी दूसरा सामाजिक संगठन नहीं बनाता। पर यहाँ तो 40 तो bamcef हैं, बाबा साहब की संस्था के इतने टुकड़े हैं, कितनी सारी RPI हैं, कितनी सारी BC आई हैं, कितने सारे लड़कों ने दलबा बना रखे हैं, कोई पूछने वाला नहीं, कोई इनका कान पकड़ के नहीं मुर्गा बनाने वाला नहीं, कोई इनके कान पे मारने वाला नहीं, कोई इनको गरियाने वाला नहीं। क्यों? क्योंकि इनके संगठन हैं। आप अगर जाके कहोगे अरे तूने अलग अलग संगठन क्यों बनाया या तू अलग अलग संगठन क्यों बनाता, तो कह तुझसे क्या मतलब, तू कौन भाई? तो आप पूछ नहीं सकते, क्योंकि वो सामाजिक नहीं है, वो प्राइवेट लिमिटेड हैं, वो कुछ व्यक्तियों के हैं, व्यक्तियों के अधीन है, व्यक्तियों के द्वारा हैं, व्यक्तियों के लिए हैं। पर संघ लोगों का, लोगों के द्वारा, लोगों के लिए होता है। इसलिए संघ में कोई नेता नहीं होता, यहाँ कोई पदवद नहीं है।
जय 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 भीम।
जय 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 भीम।
अब इन्होंने जय भीम का नारा लगा दिया, और जय भीम के नारे से आप जीतने वाले नहीं हो। 29 लाख संगठनों में बहुत सारे डॉक्टर Ambedkar के भक्त हैं, बहुत सारे बुद्ध के भक्त हैं, बहुत सारे पेरियार के भक्त हैं, बहुत सारे हमारे बंगाल के बैठे हुए हैं जहां गुरु चांद ठाकुर और गुरु हरचंद ठाकुर के भक्त हैं, बहुत सारे रविदास जी के भक्त हैं, बहुत सारे कबीर साहब के भक्त हैं, बहुत सारे सतनामी नामदेव के भक्त हैं, बहुत सारे पेरियार साहब के भक्त हैं। और ये सारे भक्त एक दूसरे को डंडा लेके पिटाई कर रहे हैं, ये साथ नहीं है। इसलिए कोई ये कहे कि डॉक्टर Ambedkar का जयकारा करके हम जीत जाएंगे, अंधेरे में है। डॉक्टर Ambedkar ने कभी नहीं कहा कि मेरा जयकारा लगाना, बुद्ध ने कभी नहीं कहा कि मेरा जयकारा लगाना। उन्होंने कहा संगठित रहना, इकट्ठे रहना। डॉक्टर Ambedkar कहते हैं हीरोशिप में नहीं जाना। जब आप डॉक्टर Ambedkar का जयकारा लगाते हो तो व्यक्तिवाद को बढ़ा देते हो, जब आप बुद्ध का जयकारा लगाते हो तो व्यक्तिवाद को बढ़ा देते हो। बुद्ध जैसा आदमी जिसने अपना परिवार खत्म कर दिया, अपना नाम खत्म कर दिया, अपनी शक्ल खत्म कर दी, अपना वंश खत्म कर दिया, सिर्फ इसलिए कि जयकारा ना लगे। और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि, कौन मोहम्मद साहब, चप्पल खत्म, घर खत्म, पहचान खत्म, वो जो चीज़ें थी वो भी खत्म। डॉक्टर Ambedkar की तो फिर भी उन्होंने कुछ सामान रख रख के खत्म कर दिया। इतने समझदार लोग, चेहरा खत्म कर दिया। मोहम्मद साहब तो अभी 14 साल पुराने हैं और चेहरा नहीं बता सकते आप, और वो चेहरा नहीं बनने देते। हीरोशिप खत्म कर दी उन्होंने। वो कहते नहीं, जो किताब में लिखा है वो मानो उसको, बस उस पर चलना है। चेहरा नहीं चाहेगा मोहम्मद साहब का। मोहम्मद साहब हमारे पैगंबर हैं, ये बात तो ठीक है, पर चेहरे की पूजा नहीं होगी, खत्म बिल्कुल व्यक्तिवाद। क्योंकि जिनको जिंदा रहना है उनको विचारधारा चाहिए, व्यक्ति नहीं चाहिए। अगर व्यक्ति के पीछे जाओगे और विचारधारा पीछे रह जाएगी तो आपको गुलामी से निकालने के लिए कोई नहीं आ सकता। स्वयं डॉक्टर Ambedkar भी नहीं निकाल सकते आपको, बुद्ध भी नहीं निकाल सकते, पेरियार भी नहीं निकाल सकते। पर विचारधारा अगर साथ में पकड़ोगे तो ये सारे महापुरुष आपको आशीर्वाद देंगे, सब आपके सर के ऊपर हाथ रख के खड़े होंगे। क्योंकि विचारधारा ये कहते हैं कि आपको चलना है, आपको बात माननी है, जयकारा नहीं लगाना है। बुद्ध ने तो साफ कहा है, अगर मोक्ष प्राप्त करना है तो रास्ता बता सकता हूं, मेरे पास जादू की छड़ी नहीं है कि तुझे पकड़ाई और तू मोक्ष ले, चलना पड़ेगा। बुद्ध का भाई आनंद बुद्ध के मरने के बाद मोक्ष प्राप्त हुआ, बुद्ध के जीते जी उसे कुछ नहीं मिला। कह रहे अरे आनंद, तू इस नशे में रहता है कि तेरा भाई बुद्ध हो गया तो तू भी बुद्ध हो जाएगा क्या?
अगर मोक्ष प्राप्त करना है तो जैसे मैंने मेहनत की है वैसे करनी पड़ेगी। यह बुद्ध के भाई होने से थोड़ी तुझे कुछ मिलेगा। डॉक्टर Ambedkar के परिवार से हमें कुछ नहीं मिलने वाला है। डॉक्टर Ambedkar के परिवार अगर डॉक्टर Ambedkar जैसा काम करेंगे तो कुछ मिलेगा, पर डॉक्टर Ambedkar का नाम लेके आप कहें कि डॉक्टर Ambedkar का परिवार है तो बस परिवार को कुछ आप कुछ दे दें तो अलग बात है, पर हमें नहीं मिलने वाला। इसलिए संघ ये बताता है कि यहाँ व्यक्तिवाद नहीं चलता, यहाँ जयकारा नहीं चलता, और जयकारे के लिए मना भी नहीं है, जयकारे के लिए मना भी नहीं है, क्योंकि महापुरुषों का जयकारा करना चाहिए, और जयकारे के पीछे ही जाना है, वैसा नहीं करना है। जाना विचारधारा के पीछे है, जयकारा सबका करना है, क्योंकि जितने भी श्रमणों के संत हैं वो सारे हमारे हैं और सबने एक ही बात कही है, इकट्ठा होना है। इसलिए श्रमणों के महापुरुष की इस बात को मान के जयकारा करना है कि हमको इकट्ठा होना है, सारे संतों ने कहा है। पर संतों में भेद नहीं करना, किसी संत का छोटा बड़ा नहीं करना। सारे संत श्रमणों के हैं और सारे संत बराबर हैं। किसी संत को किसी भी हालत में आगे प्रमोट नहीं करना। पूरे भारत में जितने संत हैं वो हमारे हैं, सारे संत हमारे हैं। इसलिए एक संत का जयकारा करोगे तो बाकी संतों के लोग नाराज हो जाएंगे और आप इकट्ठा नहीं हो पाओगे। इसलिए संत सारे हमारे हैं, सबका जयकारा है, सबका जय जयकार है, पर किसी एक संत को आगे लेके चलोगे तो बाकी संत पीछे रह जाएंगे, तो आप इकट्ठे नहीं हो सकते। और ये होता है, वो लोग क्या करते हैं, वो हमारे संतों में मतभेद पैदा करते हैं और हम में झगड़ा लगाते हैं। ये झगड़ा नहीं लगाना है। इसलिए ये जो समस्या है, जो हम खत्म होने वाले हैं, इसको अगर ठीक करना है और इससे बचना है तो हमको क्या करना है, हमको अपनी बुद्धि को पैना करना है, तर्क करना है, वितर्क करना है। और अगर तर्क वितर्क ना कर सको तो कुतर्क करो। कुतर्क करने से भी कभी ना कभी तर्क पे आ जाओगे। सवाल करो, समण संघ से रोज सवाल करो, रोज मीटिंग होती है, यहां भी सवाल करो जिसके जो जो सवाल हैं, और काम करना पड़ेगा। जो व्यक्ति काम नहीं करेगा वो खत्म हो जाएगा। ये पानी चल रहा है, इसमें बिजली बह रही है, इसकी बिजली बहनी बंद कर दोगे पानी बहना बंद हो जाएगा। जब तक बिजली बहती रहेगी इसके अंदर करंट बहता रहेगा, इसके अंदर पानी चलता रहेगा। करंट बंद, पानी बंद। जैसे सांस ले लेते रहते हैं और जीवन चलता रहता है, वैसे ही संघों में जो काम करते रहते हैं तो संघ के लोग जीवित रहते हैं। संघ में काम करना बंद कर देंगे तो खत्म।
फिर नहीं चल सकते। यहाँ पुराने नियम सारे हैं, ना यहाँ चंदा है, ना यहाँ पद है, ना यहाँ पोस्ट है, ना यहाँ मंच है, ना यहाँ माला है, ना यहाँ व्यक्तिवाद है। यहाँ सिर्फ और सिर्फ संघवाद चलता है, संघ की बात चलती है। संघ का मालिक संघ है, संघ को संघ चलाता है, संघ के नियम चलते हैं। इसलिए आप सब इसको समझें, इसको जानें, इसको पहचानें और थोड़ा सा अपनी बुद्धि को बड़ा कर लें। बड़ा इसलिए कर लें क्योंकि आप समण हैं, आप कोई जाति में उलझे हुए लोग नहीं हैं, आप संतों में और मतों में उलझे हुए लोग नहीं हैं, आप किसी व्यक्ति के पीछे चलने वाले लोग नहीं हैं। आप समण विचारधारा के वो समुद्र हैं जिसका कोई अंत नहीं है, जिसकी संख्या बहुत विशाल है। और ये संघ ने हमको पहले भी बचाया था और संघ हमको फिर बचाएगा, क्योंकि बुद्ध जैसा जो व्यक्ति है, क्या कहते हैं, बुद्धं शरणं गच्छामि, धम्मं शरणं गच्छामि और संघं शरणं गच्छामि। बुद्ध का मतलब है bodhi के शरण में जाना है, bodhi मतलब ज्ञान, और धम्म का मतलब है प्राकृतिक नियम। ये व्यक्ति के लिए इंडिविजुअल हैं, कोई इनकी शरण में जाना चाहता है तो जाए, ना जाना चाहे तो ना। पर तीसरा वाला जो उन्होंने कहा है संघं शरणं गच्छामि, मतलब संघ की शरण में जाना है, संघ की शरण में रहना है। इसलिए हम हमेशा संघ को नमन करते हैं। हम ना धम्म को नमन करते हैं, ना बुद्ध को करते हैं, ना डॉक्टर Ambedkar को करते हैं। मना नहीं करते, जिसका जो संत है, जो मत है, वो खूब नमन करे, उसको करना चाहिए। सारे श्रमण जितने भी संत महापुरुष हैं उनको नमन करना चाहिए, पर झगड़ा ना हो इसलिए उन सबके संघ को नमन करते हैं, क्योंकि सारे संतों ने संघ को नमन किया है। बुद्ध ने भी संघ को नमन किया है, डॉक्टर Ambedkar ने भी अपने विशाल जनसमूह के आगे नमन किया है। हर व्यक्ति अपने संघ को नमन करता है और जो अपने संघ को नमन करता है वो अपने महापुरुषों को नमन करता है, क्योंकि सारे महापुरुषों ने ये संघ बनाया है। इसलिए हम सारे मिलकर यहाँ संघ को नमन करेंगे। आपका कोई सवाल है वो ज़रूर आप पूछें, आपका कोई मन में ना रह जाए इसलिए जानकारी पूरी लें। कैसा भी सवाल हो, किसी भी तरह का हो, जुड़ने जोड़ संबंधित, वो पूछें। और यहाँ संघ को नमामि करने के लिए आ जाएं, संघ को नमामि करवाएं। आइए, आ जाओ। संघ को नमामि नहीं करवानी तो उठो। मैं अपनी बात यहाँ ख़त्म करता हूँ। अगर कोई बात किसी को ख़राब लगी हो तो संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघ नमामि, संघ नमामि, संघ नमामि। आ जाओ।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddham saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammam saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi buddham saranam gacchami.
Dutiyampi dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi sangham saranam gacchami.
Dutiyampi sangham saranam gacchami.
Tatiyampi buddham saranam gacchami.
Tatiyampi buddham saranam gacchami.
Tatiyampi dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi sangham saranam gacchami.
Tatiyampi sangham saranam gacchami.
Sadhu, sadhu, sadhu.